नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम नमाम्यहम मम सहोदर हे आर्य राष्ट्र के रहने वाले मेरे हम उम्र भाइयों, आप सभी को मेरा नमस्कार है। स्वागत है आप सभी का अपने इस पसंदीदा प्रोग्राम NADI VAIDYA KAYAKALP के अंदर। आज हम देख रहे हैं कि सभी व्यक्ति रोगी होते जा रहे हैं, चाहे वो पैसे वाला है, चाहे वो गरीब है, चाहे केवल फल खाने वाला है या खूब खाने वाला है, प्रत्येक व्यक्ति रोगी है। क्या आपने कभी सोचा कि रोग क्यों बनते हैं? क्योंकि हमने ये तो खूब सुना है कि इस रोग की ये दवा आ गई, इसका ये इलाज आ गया, इस वायरस का ये इलाज आ गया, या इसका कोई इलाज नहीं है, ऐसा तो हमने सुना है। लेकिन आज के जो डॉक्टर्स हैं, आज की जो साइंस है, ये ये समझिए जो हमारी एक डब्ल्यू एच ओ की लॉबी है, वो सिर्फ इसी बात पर काम कर रही है कि इस रोग का इलाज क्या है। लेकिन आयुर्वेद, जिसको प्रकृति का ज्ञान बोलते हैं, प्रकृति प्रदत्त ज्ञान, भगवान के द्वारा दिया गया जो ज्ञान है, जो वेद नामक पुस्तक से निकला है, उसमें स्पष्ट शब्दों में लिखा हुआ है, सर्वेषां रोगाणां निदानं कुपितः मलः तत्प्रकोपस्य तु प्रोक्तम विविध अहितकारी भोजनम। कि शरीर के सभी रोगों का मूल कारण जो है मलों का प्रदूषित होना है, और पलों मलों के दूषित होने का जो कारण है वो आपका दूषित आहार व्यवहार, आहार और व्यवहार है। क्योंकि हमने इस चीज पर ध्यान ही नहीं दिया। आज हमारी सब्जियां हैं, आटा है, दाल है, वो सभी केमिकलाइज्ड हो गई, खाद डालते हैं जिसमें भयंकर जहर है। सब्जियों में मिलावट, दूध में मिलावट, घी में मिलावट, यानी हमने उस चीज पर ध्यान ही नहीं दिया। हमारा ध्यान ये चलता रहा कि हमें अपना बिजनेस कैसे बढ़ाना है। एक खेत में एक क्विंटल, दो क्विंटल, चालीस क्विंटल कितना गेहूं पैदा करना है, हमने उसकी क्वालिटी पर ध्यान नहीं दिया, हमने उसकी क्वांटिटी पर ध्यान दे दिया कि चालीस का अस्सी कैसे पैदा होगा, उसके लिए भले ही कितना केमिकल डाला जाए, लेकिन उस चालीस क्विंटल गेहूं पैदा करने वाले एकड़ जमीन से जब हमने अस्सी क्विंटल गेहूं या दाल सब्जी प्राप्त किया, तो उसमें जिस जहर का प्रयोग किया, उस जहर का शरीर में प्रवेश करने से जो शरीर में रोग पैदा हुए, और इन रोगों का इलाज करने के लिए जितना पैसा खर्च हुआ, मैं समझता हूँ कि अगर बगैर खाद के, बगैर इतनी अनाज और सब्जी की मात्रा बढ़ाने के अगर हम मनुष्य को स्वस्थ बना देते तो रोग ही नहीं बनते और हम रोगी नहीं बनते और न रोग होते ना आप रोगी रहते। जो आपका पैसा अंग्रेजी दवाओं के माध्यम से विदेश में जा रहा है और आपका शरीर रोगों का घर बनता जा रहा है, आप उससे बच जाते। इस आयुर्वेद में आपके अपने इस प्रोग्राम में हमेशा यही आपको बताते हैं, पथ्य से विना किम भी सज्जम, अपथ्य से विना किम भी सज्जम। अगर आप परहेज से रहेंगे तो औषधि की आवश्यकता नहीं है और बदपरहेजी करेंगे तो कोई औषधि काम नहीं करेगी। इसीलिए हम कहते हैं कि बीपी सदा के लिए ठीक हो जाता है। जन्म के पश्चात होने वाले किसी भी रोग को ठीक किया जा सकता है, चाहे वो कैंसर हो, एचआईवी हो, हेपेटाइटिस बी हो, सी हो, पार्किंसंस का रोग हो, पथरी का रोग हो, थैलीसीमिया हो, प्लास्टिक एनीमिया हो या हार्निया जैसी बीमारी हो, अल्सरेटिव कोलाइटिस जैसा रोग हो, बालों का झड़ना हो, सिराइसिस हो, श्वित्र कुष्ठ हो, कोई भी रोग जो जन्म के पश्चात पैदा हुआ है उस प्रत्येक रोग को ठीक किया जा सकता है। और उसी के लिए शास्त्र कहते हैं पथ्य से विना किम भेषजम, कि अगर आप परहेज से रहेंगे तो औषध की आवश्यकता नहीं है। अपथ्य से विना किम भेषजम, और अगर आप बदपरहेजी करेंगे तो कोई औषधि काम नहीं करेगी, इसलिए औषधि की कोई आवश्यकता नहीं। शास्त्रों ने स्पष्ट लिख दिया इस बात को। लेकिन हमारे यहाँ प्रचार किया गया कि बुखार हो गया, ये दवा खा लीजिए। एक अंग्रेजी दवा बुखार खाने पर आपको दे दी गई, लेकिन उस दवाई का एक साइड इफेक्ट आ गया कि उसने आपकी किडनी डैमेज कर दिया, उसने आपके गुर्दों को खराब कर दिया। आपको दर्द हुआ, एक दर्द की दवाई जिसको पेन किलर कहते हैं, अनाल्जेसिक कहते हैं, उस दवा का आपने प्रयोग किया, उससे आपका बीपी बढ़ने लग गया, एसिड बढ़ने शुरू हो गया, अल्सरेटिव कोलाइटिस बन गया, हाइटस हर्निया बन गया, पाइल्स बन गई, न जाने कितने रोग बनते चले गए। आपको खुजली हुई जिसको ये एलर्जी कहते हैं, एंटीहिस्टामिन ड्रग्स दी गई, उनके कारण आपको डिप्रेशन पैदा हो गया, उनसे आपके शरीर और हड्डियां कमजोर होती चली गई। कौन सी ऐसी दवा जो आपको दी गई जिसका कोई साइड इफेक्ट ना था? लेकिन आयुर्वेद कहता है कि अगर आपको खुजली या एलर्जी का रोग पैदा हुआ है तो ये जानना चाहिए कि एलर्जी क्यों बनी है।
एलर्जी में आपकी त्वचा के रोग भी आते हैं और एलर्जी में आपका नमूनिया, नज़ला, दमा, ये सब एलर्जी में आते हैं। एक बहुत बड़ी भ्रांति हमारे अंदर फैल गई कि नज़ला जो है, जुकाम जो है, वो शरीर में गर्मी की अधिकता से नहीं, सर्दी लगने से होता है। इसलिए जैसे ही नज़ला जुकाम होता है, खांसी होती है, हम गर्म चीज़ों का खाना शुरू कर देते हैं। लेकिन मेरे शास्त्र कहते हैं कि नज़ला और जुकाम या एलर्जी कैसे बनी। आपने सब्जी तो बनाई है कभी कुकर में, सब्जी और दाल का जब आप निर्माण करते हैं तो कुकर में सब्जी या दाल डाल दी जाती है और जब गैस पर रखते हैं तो अग्नि की ताप जब ज़्यादा होती है तो सब्जी या दाल कुकर से सीटी के द्वारा बाहर निकलने लग जाती है। उसी तरह से जब आपके शरीर की अग्नि मंद हो जाती है और पाचन संस्थान आपका डाइजेशन ठीक नहीं करता, वहाँ कच्चे रस से जो कफ बनता है वो कफ गर्मी की अधिकता से नाक के द्वारा जब बाहर निकल जाता है, छींक के रूप में जब बाहर आता है या आपके लंग्स में जाकर के कफ के रूप में रुकावट पैदा करता है, तो उसको दमा कह दिया जाता है, नज़ला कह दिया जाता है, प्रतिश्याय कह, कह दिया जाता है। लेकिन अब देखिए, ये नज़ला और जुकाम ठंड से पैदा हुआ या आपके पाचन संस्थान की कमजोरी से पैदा हुआ। इसलिए हमारे यहाँ जब नमूनिया का या नज़ले का रोगी आता है, हमारे यहाँ जब अस्थमा का रोगी आता है, और जो कहते हैं जी हमें तो ये बताया गया है कि दमा दम के साथ जाता है, मैं कहता हूँ दमा दम के साथ नहीं जाता, दमा कफ के साथ जाता है। आप बने हुए कफ को निकाल दीजिए और नया कफ बनाना बंद कर दीजिए, आपका नज़ला और अस्थमा खत्म हो जाएगा। छोटे छोटे बच्चों को जो नमूनिया हुआ, नमूनिया से जो एलर्जिक ब्रोंकाइटिस अस्थमा कर दिया गया, एलर्जिक अस्थमा बना दिया गया, उस अस्थमे से हम बच जाएंगे। क्यों बन गया? क्योंकि उन्होंने बने हुए कफ को एंटीबायोटिक्स के द्वारा सुखा दिया, बार बार बना और बार बार उसको सुखा दिया। जब बार बार बने हुए कफ को एंटीबायोटिक्स के द्वारा सुखा दिया जाता है तो सूखे हुए कफ के कारण शरीर के अंदर एलर्जिक अस्थमा नामक रोग पैदा हो जाता है। इसलिए वो उसको ठीक नहीं कर पाते, आगे चल कर के पंप देना शुरू कर देते हैं, फिर ऑक्सीजन पर चला जाता है, फिर कहते हैं कि फेफड़े का कैंसर हो गया या फेफड़े की टीबी बन गई। अब अगर आप ये बात देखते कि आप पाचन संस्थान की कमजोरी के कारण, क्योंकि सभी रोगों का मूल कारण मल है और मलों के प्रकोपित होने के कारण अहितकारी भोजन है। वो अहितकारी भोजन क्या था? <clears throat> आपका सुबह सुबह भोजन न करना, बगैर पचे हुए भोजन करना, अति स्निग्धात शीत उष्ण अकर्म सेवनात् अध्यसनात् अजीर्णात् अति संताप क्रोध शोकस्तथा।
जो आप गुस्सा करते हैं, जो आप चिंता करते हैं, जो भोजन के साथ ठंडे भोजन, गरम गरम भोजन के साथ जो ठंडे पानी का प्रयोग करते हैं, बगैर पचे हुए जो भोजन करते हैं, ज़्यादा तला हुआ ड्राइड फ्राइड का प्रयोग करते हैं, या बाजार के बने हुए तेल और तेलीय पदार्थों का प्रयोग करते हैं, बाजार में लगे हुए तड़के की सब्जियों और दालों का प्रयोग करते हैं, उस अहितकारी भोजन के कारण शरीर में मल दूषित हो जाते हैं और उस मल के दूषित होने से आपका पाचन संस्थान कमजोर हो जाता है और पाचन संस्थान के कमजोर होने से खाए हुए आहार का, खाए हुए द्रव्य का पाचन न होकर के कफ बन जाता है और वो कफ नजला, प्रतिसाय, दमा, माइग्रेन, सर्वाइकल और मोटापा पैदा कर देता है। अब हमें यहाँ अगर आपके पेट को साफ कर देते, अग्नि को तेज कर देते, अंगों को मजबूत कर देते, तो आपको न नजला था, न जुकाम होता, न अस्थमा होता, न नमूनिया होता। आज बड़ा दुख होता है छोटे छोटे बच्चों को जिसको खांसी या जुकाम हो गई, अंत में उसको अवश्य ही दमा बना देते हैं ये अंग्रेजी वाले डॉक्टर। अपने आप को पढ़ा लिखा कहने वाले ये डॉक्टर, एलोपैथी के जानकार डॉक्टर, आपकी उस छोटी सी बीमारी को बड़ी बीमारी बना देते हैं। चाहे वो आपके दर्द की दवा हो, जो गैस के द्वारा दर्द पैदा होता है, उस वहां दर्द निवारक दवाओं का प्रयोग करा करके वो आपको गठिए जैसा भयंकर रोग पैदा कर देते हैं, क्योंकि हमेशा आपको पेन किलर्स देते रहते हैं। कौन सी ऐसी बीमारी है जहां उन्होंने शुरू किया इलाज आपका, चाहे बीपी की दवाई को ले लीजिए, ब्लड प्रेशर की दवा के देते देते आपको एक दिन अवश्य ही अटैक आएगा, एक दिन आपको जरूर छले स्टंट लगाने पड़ेंगे, एक दिन आपको अवश्य ही किडनी के रोग पैदा हो जाएगा। उस बीपी की दवाई का प्रयोग करते करते आपको डिप्रेशन आ जाएगा, ब्रेन हेमरेज हो जाएगा या पैरालाइज हो जाएगा, क्योंकि उन दवाओं का ही साइड इफेक्ट है। लेकिन अगर आपको बीपी हुआ है, यहां हम आपका पेट को साफ कर देते, अग्नि को तेज कर देते, आपके अंग को मजबूत कर देते, यानी आपके ब्लड प्रेशर का जो मुख्य स्रोत है वो हृदय है। अगर आपका हृदय मजबूत हो जाता, वो पंपिंग ठीक ढंग से कर देगा, तो आपको बीपी जैसा रोग आयुर्वेद के अनुसार नहीं बनता। जब आपका डाइजेशन सिस्टम मजबूत हो जाएगा तो गैस नहीं बनेगी, और गैस जब तक हार्ट पर आकर के प्रभाव नहीं डालेगी तो आपका बीपी नहीं होगा। अगर आपका डाइजेशन ठीक हो जाता है तो आपको कच्चा रस नहीं बनता है, कच्चा रस नहीं बनता तो कोलेस्ट्रॉल नहीं बनेगा, और कोलेस्ट्रॉल नहीं बनेगा तो आपको बीपी का रोग नहीं बनेगा। यही तो कहते हैं अंग्रेजी डॉक्टर कि कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया। अगर आपका कोलेस्ट्रॉल को कम करना था तो वहां कोलेस्ट्रॉल के खत्म करने वाली चीज की आवश्यकता नहीं थी, वहां आवश्यकता थी हमें अपने पाचन संस्थान को मजबूत करने की, आवश्यकता थी हमें समय पर भोजन करने की, आवश्यकता थी हमें बगैर मिलावट का भोजन करने की, आवश्यकता थी हमें मन को खुश रखने की, और आवश्यकता थी हमें भोजन के बीच में पानी पीने की।
मुहुरमुहु वारम वारम वा जिह्वाम प्रक्षालनम कृत्वा भोजनम करितव्यम। आज हमें पढ़ा दिया गया, लिखा दिया गया और बार बार दोहराया गया कि भोजन के बीच में पानी नहीं पीना चाहिए। अगर आप भोजन के बीच में पानी नहीं पीते हैं तो आपको बीपी अवश्य हो जाएगा, पैरालाइज अवश्य हो जाएगा, आपको पथरी अवश्य बन जाएगी, आपको मोटापा अवश्य बनेगा। क्योंकि शास्त्र कहते हैं भोजन हमेशा पीना चाहिए और दूध को खाना चाहिए। भोजन को अगर पीना चाहिए तो भोजन के बीच में पानी पीना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं कि दो रोटी खा गए और उसके बीच में एक लोटा पानी पी गए। दो टूक खाया भोजन का, एक घुट पानी पी लीजिए। इस तरह से मुहुरमुहु वारम वारम वा जिह्वाम प्रक्षालनम कृत्वा भोजनम करितव्यम। बार बार जिह्वा को धोते हुए, मुख को साफ करते हुए घूंट घूंट करके पानी पीना चाहिए, यानी दो ग्रास भोजन के और एक घूंट पानी का पीना चाहिए। इस तरह से अगर आप भोजन के बीच में पानी पीते हैं तो भोजन के बीच में पिया गया पानी अमृत का काम करेगा। शास्त्रों में स्पष्ट लिखा हुआ है, भोजन मध्य अमृतम वारी, भोजन अंते विस्पर्दम, भोजन आदि रोग कारणम। अगर भोजन के पहले आप पानी पीते हैं तो बीमारी को पैदा करता है। भोजन के बीच में अगर आप पानी पीते हैं तो अमृत का काम करता है। भोजन अंते विस्पर्दम, भोजन के अंत में अगर आप पानी पीते हैं तो जहर का काम करता है। उसी तरह से मीठा भी अगर भोजन के पहले आप प्रयोग करते हैं तो शुगर को नष्ट करता है, और ये मीठा अगर भोजन करने के बाद प्रयोग करते हैं तो यही मीठा आपको शुगर बनाता है। हमारे यहाँ शुगर के रोगी आते हैं, डायबिटीज जिसको आप कहते हैं, जिसको ये साइंस कहती है कि डायबिटीज का कोई इलाज नहीं है। हमारे यहाँ शुगर का जो रोगी आता है उसको सदा के लिए ठीक किया जाता है। शुगर के रोगी को ही नहीं, शुगर के कारण होने वाले उसके साइड इफेक्ट को भी दूर किया जाता है। हमारे यहाँ अगर शुगर का रोगी आता तो शुगर तो ठीक होता ही होता है, उसके साथ उसको कभी बीपी नहीं बनेगा, उसके साथ कभी उसको गैस नहीं बनेगी, उसके साथ उसको कभी कब्ज नहीं रहेगी, उसके साथ पैरों की जलन खत्म हो जाएगी, उसके साथ उसके शरीर की कमजोरी दूर हो जाएगी, उसके साथ उसमें पौरुष शक्ति जो खत्म होती जा रही है वो बन जाएगी, उसके साथ साथ उसको गहरी नींद आएगी। ये सभी तो इस शुगर के साइड इफेक्ट हैं। लेकिन एलोपैथी वाला क्या कहता है, शुगर का हो गया आपको डायबिटीज की गोली उसने शुरू कर दी, कुछ समय बाद आपने कहा कि नींद नहीं आ रही तो एक नींद की गोली शुरू कर दी, फिर आपने कहा जी एसिड बनता है, एक एसिडिटी की गोली शुरू कर दी, फिर आपने कहा कि पैरों में जलन हो गई है तो उसने आपके न्यूरो के डॉक्टर के पास भेज दिया। आपने कहा कि सर्वाइकल हो गया तो सर्वाइकल के पास भेज दिया। आपने कहा कि गठिया हो गया, जोड़ों में दर्द हो गया तो ऑर्थो के पास भेज दिया। अरे यही सभी चीजें तो शुगर के साइड इफेक्ट थे, और शुगर के अगर साइड इफेक्ट थे तो जो गोली आप दे रहे हो शुगर की, उस शुगर की गोली से ये चीजें क्यों पैदा हो गई? इनके लिए हमें क्यों अलग से इलाज करना पड़ा? क्योंकि हमारे इलाज का तरीका गलत था। हमारे यहाँ आयुर्वेद कहता है कि प्रमेही प्रचुरम वारम वारम व मेहरा मूत्र त्यागम करोति, अगर पेशाब की मात्रा ज्यादा हो जाती है तो उसको शुगर कहते हैं। अगर आपकी नींद गायब हो जाती है तो ये भी शुगर में आता है। सर्वाइकल, माइग्रेन, बीपी, क्योंकि नसों का ब्लॉक हो जाना भी शुगर में आता है। पैरों में जलन और नमनेस का पैदा होना भी शुगर में आता है। आंतों की कमजोरी भी शुगर का कारण है। और हृदय रोग भी, किडनी का डैमेज होना भी शुगर के रोगों के अंदर आता है, क्योंकि शुगर के कारण शरीर के अंगों में जो मीठा जाना चाहिए था वो मीठा शरीर एब्जॉर्ब नहीं कर पाता और वो मीठा मूत्र मार्ग के द्वारा या रक्त के मार्ग के द्वारा जब बाहर निकल जाता है तो शरीर में वो ताकत पैदा नहीं होती, और शरीर में जब ताकत नहीं आती उस मीठे की कमी के कारण आपकी आंतें कमजोर हो जाती हैं, और जब आंतें कमजोर हो जाती हैं या तो कब्जी हो जाती है या गैस बन जाती है या एसिडिटी बन जाती है। जब हमारी अंग कमजोर हो जाते हैं क्योंकि मीठा शरीर के अंदर नहीं गया तो दिखना बंद हो जाता है, आंखों की नसें ऑप्टिक नर्व जो है सूख जाती है, कहीं मोतिया बन जाता है तो कहीं काला मोतिया बन जाता है। क्योंकि हमारा ऐसे ही अगर हमारा मीठे की कमी के कारण जब शुगर कम हो जाता है, मीठे की कमी के कारण जब शरीर के अंदर हृदय कमजोर हो जाता है तो हृदय पंपिंग ठीक से नहीं कर पाता, वाल्व लीक होने लग जाते हैं, हार्ट काम नहीं करता, कहते जी आपको तो पेस मेकर लगाना पड़ेगा। लेकिन आयुर्वेद कहता है कि स्नेह न मधुर आहारम अमृत तुल्यम वर्तते। जिस भोजन में घी होता है, मीठा होता है, उसको अमृत कहा गया है। आप लोगों ने अमृत को छोड़ दिया, आपने घी का खाना बंद कर दिया, आपने दूध का पीना बंद कर दिया, आपने मीठा खाना बंद कर दिया। शरीर में ताकत देने वाली ये चीज, ये अमृत जब आपने बंद कर दिया तो आपके शरीर में रोगों का घर बनता चला गया। आपने घी नहीं खाया, आपने दूध नहीं पिया, दूध की जगह आपने चाय पी, कॉफी पी, कहीं ब्लैक टी पिया, कहीं ग्रीन टी पिया, कहीं आपने लेमन टी का प्रयोग किया, न जाने कितने प्रकार की टी को करके आपने अपने शरीर की टाए टाए फिस फिस कर दिया। क्योंकि आपने जिस चाय का प्रयोग किया उस चाय के गुण तो सुन लीजिए, लघु, रुक्ष, उष्ण, तीक्ष्ण, कटु, तिक्त और कषाय, ये सभी गुण तो वायु के हैं। जब वायु की वृद्धि आपके अंदर होगी तो विकृत वायु ही आपके रोगों का कारण है। पित्त पंगु कफ पंगु पंगु मलधात्वः वायुना यत्र नियन्ते तत्र गच्छन्ति मेघवत। जिस तरह से आकाश के बादलों को वायु जहां चाहती है वहां ले जाकर के वर्षा करा देती है, उसी तरह से शरीर के वात, पित्त और कफ जन्य रोगों को ये विकृत वायु ले जाकर के जहां जिस रस और जिस धातु में ले जाकर के उसको रोक देती है वहीं का रोग पैदा हो जाता है। जैसे पित्त को अगर आपकी रस धातु में ले जाकर के ये विकृत वायु रोक देती है तो वहां गला सूखना शुरू हो जाता है, आंखों की एलर्जी शुरू हो जाती है, आपको व्हीट एलर्जी शुरू हो जाती है, आपको यूटीआई हो जाता है, आपको यूट्रस में गांठें बन जाती हैं, आपको कैंसर बन जाता है, ब्लड का कैंसर बन गया, बोन का कैंसर बन गया। क्योंकि रस धातु के अंदर जब पित्त की अधिकता हो जाती है तो ये रोग पैदा हो जाते हैं। लेकिन ये लोग क्या करते हैं, यूट्रस में गांठ बन गई, यूट्रस के अंदर कैंसर बन गया, यूट्रस को निकाल दीजिए।
आयुर्वेद कहता है कि बना क्यों था? क्योंकि जब विकृत वायु ने पित्त को रस के साथ मिलाकर के आपके गर्भाशय में ले जाकर के स्थित कर दिया तो वहां गांठें बन गई, कैंसर बन गया। निकालना उसका साधन नहीं था, क्योंकि अगर आप निकालेंगे दो साल में कहीं और बन जाएगा। अगर आप यहाँ विकृत वायु को ठीक कर देते, और विकृत वायु कहां से बनी? उस चाय के कॉफी के पीने से बनी। विकृत वायु क्यों हुई? जब आपने घी का प्रयोग बंद कर दिया, क्योंकि स्नेहन मधुर आहारम अमृत तुल्यम वर्तते। जब आपने घी का खाना बंद कर दिया, रुक्ष चीजों का प्रयोग किया, तो वायु बढ़ गई और वायु बढ़ करके विकृत हो जाती है, और विकृत हुई वायु ने आपके शरीर में दोषों का घर बना दिया और ऐसे रोग बना दिए कि आज का मॉडर्न साइंस कहता है इसका तो कोई इलाज ही नहीं है। कैंसर के लिए कीमो करते हैं, कई बार कह देते हैं कि जी आपको कीमो काम नहीं कर रही, दवाइयां काम नहीं कर रही, जिसको ऑपरेशन भी कर देते हैं, एक बार ठीक भी हो जाता है, दोबारा फिर बन जाता है, क्योंकि जब तक आप रोग के कारण को दूर नहीं करेंगे रोग ठीक नहीं हो सकता। और शास्त्र यही कहते हैं, शास्त्र यही कहते हैं कि आप रोग के कारण को दूर कर दिया, यानी पथ्य सेविन है किम भेषजम, आप रोग के कारण को दूर कर दीजिए, आप अवश्य ही ठीक हो जाएंगे। जैसे धुएं का कारण जो है अग्नि है, आप अग्नि को नष्ट कर दीजिए, धुआं धुआं नष्ट हो जाएगा। लेकिन आप अग्नि को नष्ट नहीं करेंगे, धुएं को पंखे से बाहर करेंगे तो धुआं तो चलता रहेगा, अग्नि जब तक जल रही है। इसलिए आप सदा इलाज करते रहिए, सदा, क्योंकि कारण को दूर नहीं कर रहे हैं। आयुर्वेद कहता है इस कारण को दूर कर दीजिए, चाहे वो बीपी का कारण है तो बीपी के कारण को दूर कर दीजिए, शुगर का जो कारण है उसको दूर कर दीजिए, नपुंसकता का जो कारण है उसको दूर कर दीजिए, पैरालाइज का जो कारण है उसको दूर कर दीजिए, हेपेटाइटिस बी और सी का जो कारण है उसको दूर कर दीजिए, कैंसर का जो कारण है उसको दूर कर दीजिए। आप कारण को दूर कर देंगे सदा के लिए ठीक हो जाएंगे, लेकिन अगर कारण को दूर नहीं करते हैं तो सदा दवाई खानी पड़ेगी। यही एलोपैथी साइंस आपके साथ कर रहा है, क्योंकि आपके कारण को दूर नहीं करता, उसको बढ़ाने के लिए आपको सलाह देता है कि घी का प्रयोग बंद कर दीजिए, क्योंकि घी तो त्रिदोष घन है, तीनों दोषों का शमन करने वाला ये घी है। लेकिन मॉडर्न साइंस वाला ही डॉक्टर कहता कि घी का प्रयोग बंद कर दीजिए, जिस चीज के प्रयोग करने से आपके शरीर में तीनों दोषों का सम हो जाता है, समान समन हो जाता है, हमें उस चीज का प्रयोग बंद करा करके जिससे हमारा वात दोष बढ़ता है, उस चाय का, कॉफी का, रुक्ष आहार का या तेल का प्रयोग करा देते हैं, जिससे वायु विकृत हो जाती है। और जब विकृत वायु ही रोगों का कारण है तो आप ठीक कहां से रहेंगे? इसलिए हमारे यहाँ रोगी जो हृदय रोगी आ जाए, चाहे किडनी का रोगी आ जाए, हमारे यहाँ चाहे बीपी का आए, माइग्रेन का आए, सर्वाइकल का आए, चाहे मोटापे का रोगी आइए, हम कहते हैं घी खाइए। घी खाएंगे, दूध पिएंगे तो आपका प्रत्येक रोग ठीक हो जाएगा, क्योंकि आपके शरीर के अंदर ताकत है।
तो रोग से लड़ने की ताकत पैदा होगी, और रोग से लड़ने की ताकत है तो बाहर से दवाओं की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आप सदा स्वस्थ रहेंगे। लेकिन ये डॉक्टर जिसको आप पढ़ा हुआ कहते हैं, विद्वान कहते हैं, मैं ये समझता हूं कि आज का इससे अज्ञानी कोई नहीं हो सकता जो उस रोग के कारण को दूर करने की बात न करके वायरस को, बैक्टीरिया को नष्ट करने की बात करता है, उसके बनने के कारण को दूर नहीं करता, उसको बढ़ाने के कारणों को बता रहा है। आपको रोगी पर रोगी बनाते जा रहे हैं। यही कारण है कि आज प्रत्येक व्यक्ति रोगी बनता जा रहा है। पतला व्यक्ति आपके पास चला गया, उसको कहते प्रोटीन खिलाइए। मोटा व्यक्ति आ गया, कहते भूखा रखिए। अरे मोटापा क्यों आया था, पतला क्यों हुआ था, क्या कारण था, उस कारण पर उसने जिक्र नहीं किया। जब आपकी अग्नि मंद हो जाती है, अग्नि मंद हो जाने से डाइजेशन नहीं बनता है, तो रसात रक्तम ततो मांसम मांसान मेदस ततो अस्थि अस्थनो मज्जा मज्जात शुक्रम गर्भा शुक्रात गर्भम पर जाते, जो खाते हैं उससे रस बनता है। जब रस का सही रूप से पाचन होकर के रक्त नहीं बनता तो अगली धातुएं कमजोर हो जाती है, आदमी कृश बन जाता है, कमजोर हो जाता है, मांस सूखने लग जाता है, चेहरा काला पड़ने लग जाता है, याददाश्त कमजोर होने लग जाती है, नींद गायब हो जाती है। लेकिन जब रस से रक्त न बन करके अगर कफ बनने लग जाता तो मोटापा पैदा हो जाता है। यह कहाँ आया कि आपने रोटी बंद कर दी, आपने घी बंद कर दिया। अगर आप अपनी डाइजेशन सिस्टम को ठीक कर लेते तो दुर्बल व्यक्ति भी दुबला नहीं रहता और मोटा व्यक्ति भी मोटा नहीं रहता, क्योंकि आपने सिस्टम को ठीक कर दिया है। और जब तक आप सिस्टम को ठीक नहीं करेंगे, रोगों से ऐसे ही दवाओं के द्वारा लड़ते रहेंगे, लेकिन उन दवाओं का साइड इफेक्ट आपको नष्ट करता रहेगा, जैसा कि होता आ रहा है। घुटने में गैप बना दिया, दर्द बना दिया, वो क्यों हुआ गैप और क्यों दर्द बना? लेकिन डॉक्टर ने कहा घुटना बदलवा दीजिए। एक घुटना बदलवाया, दूसरे घुटने पर आ गया, एक घुटना फिर बदलवाया तो कूल्हे खराब हो गए, कूल्हे बदलवाया तो दूसरा क्या, ये इलाज कहाँ हुआ? एक जगह की पथरी निकाली, दूसरी जगह बन गई, दूसरी जगह निकाला, तीसरा ऑपरेशन हो गया। क्योंकि हमने न पथरी के बनने के कारण को दूर करा, न हमने घुटनों के दर्द के होने वाले कारण को दूर किया। उसके कारण था हमारे नसों के सिकुड़ जाने से जितनी ब्लड की सप्लाई आनी चाहिए वो वहां ग्रीस नहीं पहुंचा, वो ब्लड नहीं पहुंचा, लुब्रिकेटिंग नहीं पहुंची, तो डॉक्टर ने कहा कि ग्रीस खत्म हो गया। ग्रीस खत्म हो गया, इसके लिए किसी ने स्टीरॉयड का इंजेक्शन लगा दिया तो किसी ने घुटने बदल दिए। लेकिन आयुर्वेद कहता है कि यहां अगर आप उसके डाइजेशन सिस्टम को ठीक कर देते और शरीर के अंदर जो कच्चा रस अवरोध पैदा कर रहा था वो रस सही रूप से पाचन हो जाता, तो रक्त का प्रवाह ठीक होकर के उस स्थान विशेष पर जितने रक्त की, जितने लुब्रिकेटिंग की आवश्यकता है वो पहुंच जाती, तो आपको सदा दवाई खाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। आपको घुटने के दर्द के लिए दवाओं का प्रयोग नहीं करना पड़ता, घुटने के दर्द से परेशान होकर के घुटने बदलवाने नहीं पड़ते या फिर कुल्ले को बदलवाना नहीं पड़ता।
और ये सभी चीजें कब हुई? जब आपके रोग के ठीक करने का तरीका गलत हो गया। रोग के ठीक करने का तरीका अगर आपका गलत हो गया है तो आप बीमारी का घर बनते चले गए, रोगों का घर बनते चले गए। आपका ये सुंदर शरीर, मानव शरीर जो भगवान ने इतना अच्छा पैदा किया है कि अगर आप इसमें रोजाना जहर का प्रयोग करते हो तो जहर भी इसमें अमृत का काम करने लग जाता है। लेकिन वो समय पर प्रयोग करना चाहिए, मात्रा पर करना चाहिए। इसलिए शास्त्र कहता है हित भुक मित भुक रित भुक, आप हितकारी खाइए, थोड़ा खाइए, ऋतु अनुसार खाइए। आप अगर रोजाना जहर का प्रयोग करते हो तो जहर भी इस भगवान ने ऐसा शरीर बनाया है कि जहर भी आपके साथ में हो जाएगा, लेकिन गलत समय पर गलत मात्रा में अगर आपने घी का प्रयोग किया है तो ये भी जहर का काम करेगा। इसलिए कि नियम बना दिया कि सुबह हमें नौ बजे से पहले पहले भोजन कर लेना चाहिए। पहले पेट पूजा, बाद में काम दूजा। हमें सुबह भरपेट भोजन करना चाहिए, लेकिन आप लोगों को इन डॉक्टर्स ने कह दिया कि सारा दिन थोड़ा थोड़ा खाना चाहिए, सुबह सुबह ब्रेकफास्ट करना चाहिए। किसी को कह दिया कि सुबह सुबह दूध और सेब का प्रयोग करना चाहिए, किसी ने कह दिया कि सुबह करेले का और घिया का प्रयोग करना चाहिए, किसी ने कहा कि फलों का प्रयोग करना चाहिए। लेकिन आयुर्वेद कहता है, मेरे शास्त्र कहते हैं, मेरा अनुभव कहता है कि पहले पेट पूजा, बाद में काम दूजा। पहले भरपेट भोजन कीजिए, बाद में अपने काम कीजिए। जब आप सुबह सुबह भरपेट भोजन करेंगे, अपने पूर्वजों को देख लीजिए जो सुबह उठते ही भरपेट भोजन करते थे, लंबे भी थे, तगड़े भी थे, कोई डिप्रेशन नहीं होता था, कोई बीमारी उनके पास नहीं थी, घी दूध खाते थे। ऐसे ही अगर आप स्वस्थ रहना चाहते हैं, आप चाहते हैं आपको कोई रोग न कहे, तो सुबह भरपेट भोजन कर लीजिए। दिन में जो आपको इन्होंने भोजन का लंच जिसका नाम रखा है, उस लंच का प्रयोग बंद कर दीजिए। दिन में आप अच्छा फल फ्रूट और दूध का प्रयोग कर लीजिए। शाम का भोजन हल्का होता है तो आपको दलिया खिचड़ी शाम को खाना चाहिए, लेकिन कई मेरे भाइयों को यह बता दिया गया कि आपको सुबह सुबह दलिए का प्रयोग करना चाहिए। कोई ओट्स खा रहा है, कोई दलिया खा रहा है, न जाने कौन सी चीजें आपको बताई गई, बता दी गई हैं प्रकृति के विपरीत आपको करके आपका शरीर रोगों का घर बनता जा रहा है। इसलिए मोटा मोटी एक ही बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि पहले भर पेट भोजन कर लीजिए, भोजन में घी होना चाहिए, बनाने वाले के सामने भोजन कीजिए, उसकी सराहना करते हुए भोजन करना चाहिए। भोजन और भजन शांत और एकांत में होना चाहिए। भोजन हमेशा बनाने वाले के सामने बैठकर भोजन करना चाहिए, वही भोजन अमृत का काम करता है। जिस भोजन को पैक करके आप बाजार में लेकर के खाते हैं या समूह में खाते हैं, वो भोजन हमेशा आपको रोगों को पैदा करेगा। इसलिए शास्त्र में लिखा है भोजन और भजन शांत होना चाहिए और एकांत में होना चाहिए। भोजन के बीच में पानी पी लीजिए, भोजन के साथ अच्छे घी और दूध का प्रयोग कर लीजिए, कोई भी रोग आपको परेशान नहीं करेगा। चाहे सर्वाइकल है, माइग्रेन है, बीपी है, एसिडिटी है, कब्ज है, हम कहते हैं सब तीसरे दिन खत्म हो जाती है।
और शुगर को सदा के लिए ठीक करते हैं। शुगर के साथ साथ आपके अंदर आई हुई नपुंसकता, आंखों की कमजोरी, घुटनों की कमजोरी, शरीर का दर्द, पैरों की नमनेस और त्वचा की एलर्जी, ये सभी रोग शुगर के साथ अपने आप ठीक हो जाने चाहिए। कई बार रोगी कहता जी शुगर तो मेरा ठीक हो गया, कंट्रोल है। ठीक होना और कंट्रोल में बड़ा अंतर है। हम ठीक करते हैं, सदा के लिए ठीक करते हैं। कंट्रोल तो जब तक आप दवा खाएंगे, शुगर की गोली का प्रयोग करते रहेंगे तो शुगर आपका कंट्रोल रहेगा। लेकिन कंट्रोल तभी होता जब आपके अंदर पौरुष शक्ति बनती। कंट्रोल जब होता जब आपकी गैस बननी बंद हो जाती। कंट्रोल जब होता जब आपको नींद गहरी आती। अगर शुगर कंट्रोल है तो पैरों में नमनेस क्यों है? शुगर अगर कंट्रोल है तो जोड़ों में दर्द क्यों है? शुगर अगर कंट्रोल है तो आपको हृदय रोग या ब्रेन हेमरेज क्यों होता जा रहा है? क्योंकि शुगर कंट्रोल नहीं है। आपके ब्लड के मीठे के अंदर कड़वा मिला करके उसकी गिनती ठीक है, शुगर कंट्रोल नहीं है। शुगर अगर कंट्रोल होगा तो आपके शरीर के अंदर ताकत आ जाएगी, एनर्जी आ जाएगी, चुस्ती फुर्ती आ जाएगी, आपको किसी अन्य रोग के लिए दवा खाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे YouTube channel NADI VAIDYA KAYAKALP पर किसी भी रोग का घरेलू इलाज जान सकते हैं, या फिर जो टीवी स्क्रीन के नीचे नंबर देख रहे हैं, किसी भी नंबर पर फोन करके आप दूर बैठे हैं तो अपॉइंटमेंट लेकर के मैं आपसे बात करूंगा, आपके रोग का सही कारण बता करके आपको औषधि जो है कोरियर के द्वारा भी आ सकती है, नहीं तो आप मेरे किसी भी औषधालय पर आकर के नाड़ी दिखा करके अपने रोग का सही कारण जान करके रोग को सदा के लिए दूर कीजिए। गच्छामि पुनर्मिलनाय, जा रहा हूं दोबारा मिलने के लिए इन्हीं भावों के साथ कि आप स्वस्थ रहें, अपने परिवारजनों को स्वस्थ रखें, भारतवर्ष को स्वस्थ रखें। जय भारत, जय भारती। वैद्य जी को नाड़ी दिखाने के लिए संपर्क कीजिए दिल्ली बुध और शनि, रोहतक रवि सौ मंगलवार, गुरुग्राम में बृहस्पति और शुक्रवार को रोजाना सुबह सात बजे से शाम पांच बजे तक। अधिक जानकारी के लिए संपर्क कीजिए nadivaidya kayakalp डॉट कॉम हमारी वेबसाइट पर, और रोगों का घरेलू इलाज जानने के लिए देखिए हमारा यूट्यूब चैनल NADI VAIDYA KAYAKALP। वैद्य जी से नाड़ी दिखाने के लिए संपर्क कीजिए eight five nine five two double nine two double nine या seven four two eight two double nine two double nine.